कौन रिश्तेदार सबसे हल्का होता है? आइए जानते हैं चाणक्य के इस नीति से। तृणं लघु तृणा तूलं तूलादपि च याचकः वायुनां किं न नीतो असौ मामयं याचियस्यति। अर्थात तिनका बहुत हल्का होता है, किंतु तिनके से भी रुई हल्की होती है और रुई से भी हल्का होता है याचक, मांगने वाला। यदि ऐसा है तो वह याचक हवा के द्वारा क्यों नहीं उड़ाया जाता, अर्थात हवा उसे उड़ाकर क्यों नहीं ले जाती? यह याचक मुझसे भी कुछ मांगेगा, इस भय से हवा उसे उड़ाकर नहीं ले जाती। व्याख्या। प्रस्तुत श्लोक में आचार्य चाणक्य ने एक बात को बड़े ही अच्छे ढंग से चित्रित किया है कि मांगने वाले से सभी डरते हैं और उससे दूर भागते हैं। कोई भी मांगने वाले को नहीं अपनाना चाहता। इस बात को स्पष्ट करते हुए वे कहते हैं कि इस संसार में सबसे हल्की घास है, घास से भी हल्की रुई है और रुई से भी हल्का याचक है। उत्सुकता का प्रश्न है कि यदि याचक घास और रुई से भी हल्का है तो जब वायु उन दोनों को घास और रुई को उड़ा ले जाती है तो याचक को क्यों नहीं उड़ा ले जाती? इस पर उनका उत्तर है कि वायु इस भय से उसे नहीं उड़ा ले जाती क्योंकि वह जानती है कि याचक उससे भी याचना करेगा, इसलिए वह उसे छोड़कर निकल जाती है। किसी के आगे हाथ फैलाना सबसे निकृष्ट कर्म है। सज्जनों, यदि आपको चाणक्य की इस नीति से थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाने के साथ ही इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।